हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल BRILLIANT SHIKHA Anita Chandra में। आज हम करेंगे CLASS7 का congruence of triangles, त्रिभुज की सर्वांगसमता। आज हम बात कर रहे हैं, अ, चैप्टर नंबर 7 की, तो चैप्टर नंबर 1 हम कर चुके हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख लीजिएगा। अब बात करते हैं सर्वांगसम। तो सर्वांगसम क्या होता है, जैसे हम ट्रायंगल के अंदर लेके बात करते हैं कि जैसे हमारे पास दो ट्रायंगल हैं, ठीक है, और दोनों ट्रायंगल क्या है हमारे पास बिल्कुल सेम है। अगर मैं एक के ऊपर दूसरी ट्रायंगल लिख दूं तो पता ना चले कि कौन सी ट्रायंगल है, तो उसको बोलते हैं हम सर्वांगसम। क्या बोलते हैं उसको? सर्वांगसम, ठीक है। जैसे लिखा है having exactly the same size and shape, मतलब एक ही आकार और आकृति वाले त्रिभुज, ठीक है, मतलब दोनों सेम होनी चाहिए देखने में भी, और उसको अगर मैं उसके ऊपर रख दूँ तब भी, ठीक है। तो सर्वांगसम का निशान हमारे पास ये होता है जो हम 7.1 में डिस्कस कर चुके थे। जैसे फॉर एग्जांपल लेते हैं हम यहाँ से ए बी सी और डी ई एफ हमारे पास ट्रायंगल है, इसके स-, तीनों साइडें क्या है हमारे पास बराबर है। हमने लिख दिया है कि ए सी बराबर है ई एफ, ए बी बराबर है डी ई, सी बी बराबर है डी एफ। तो हम यहाँ पे और कुछ प्रॉपर्टी की बात कर लेते हैं। जैसे हमने लिखा साइड साइड साइड। अब इसमें क्या होगा, हमारे पास अगर ट्रायंगल है तो उसमें हम तीनों साइडों की बात करेंगे, ठीक है। और सेकेंड प्रॉपर्टी के बाद इसमें दो साइड और एक एंगल हो सकता है हमारा। इसमें क्या होगा, दो एंगल एक साइड हो सकता है। और R H S, R H S का देख लेते हैं। अगर हमारे पास ट्रायंगल है, राइट ट्रायंगल, एक हम 90 डिग्री एंगल ले रहे हैं, एक कोई सी भी साइड ले रहे हैं और एक हाइपोटेन्यूज ले रहे हैं, तो उसमें लगाएंगे हम आर एच एस। क्या लगाएंगे उसमें हम? आर एच एस। अब एक बात करते हैं the corresponding congruent part of the triangle, मतलब सर्वांगसम त्रिभुज के जो संगत भाग होते हैं वो बराबर होते हैं, ठीक है। कैसे, जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है कि ए बी सी और डी ई एफ हमारे पास दो ट्रायंगल हैं और दोनों क्या है हमारे पास कॉन्ग्रेंट है। क्या है हमारे पास? कॉन्ग्रेंट। तो कॉन्ग्रेंट पे है तो हमें इनके सारे एंगल क्या होंगे बराबर, और इसको क्या लिखते हैं बाय सी पी सी टी, मतलब corresponding part of congruent triangle, कि जो त्रिभुज हमारे पास सर्वांगसम हो गई है उसके बाकी जो पार्ट है वो सारे होंगे बराबर, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं 7.2। अब इसमें बोल रहे हैं कि कौन सी हमारे पास प्रॉपर्टी लगेगी। हमें कुछ ट्रायंगल दे रखी है, कुछ गिवन दे रखा है, उसके अकॉर्डिंग हमें सिर्फ प्रॉपर्टी बतानी है कि कौन सी है। तो जैसे हम ये पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, दो ट्रायंगल हैं, उनके तीनों साइडें हमारे बराबर हैं। क्या है, तीनों साइडें हमारे पास बराबर हैं और ये कॉन्ग्रेंट है। क्या है ये? कॉन्ग्रेंट। तो प्रॉपर्टी लगेगी एस एस एस, मतलब साइड साइड और साइड, ठीक है। सेकंड में देख लेते हैं जेड एक्स और आर पी बराबर है, पी क्यू और जेड वाई बराबर है इन दोनों ट्रायंगल में, और एंगल की बात कर रहे हैं, एंगल are बराबर एंगल जेड की। तो हमारे पास क्या आ गई, दो साइडें आ गई, एक एंगल आ गया, तो साइड एंगल साइड, ठीक है।
नेक्स्ट, अब हमें देखो इन दो फिगर में हमें दो एंगल दे दिए और एक साइड दे दी, है ना। तो सीधा क्या है हमारे पास, प्रॉपर्टी याद रखनी है, तो इसमें क्या हो जाएगा हमारे पास एंगल साइड एंगल। नेक्स्ट देखो अगर बात करें ई बी बराबर है डी बी, हमारे पास कोई फिगर है, बोला ई बी बराबर है डी, ये हमारे पास हाइपोटेन्यूज हो गई, ए ई बराबर है बी सी, ये हमारे पास साइड होगी और एंगल बराबर है, तो इसमें क्या लगाएंगे हम आर एच एस, क्या लगाएंगे इसमें हम आर एच एस, ठीक है। तो ये हमारा हो गया कि आपको सिर्फ प्रॉपर्टी लगानी थी कि कौन सी प्रॉपर्टी कौन से ट्रायंगल में लाई कर रही है। अगर हम सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो हमें एक ट्रायंगल दे रखी है, वो भी कॉन्ग्रेंट है, तो उसमें क्या बोल रहे हैं कि ए आर टी और पी एन दोनों दर्शाने के लिए हमें बताना है कि हम कौन-कौन सी प्रॉपर्टी लगा सकते हैं, कि एस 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 कब लगा सकते हैं, कब लगाएंगे जब तीनों साइडें क्या होंगी, बराबर होंगी, ठीक है। तो इसमें देखो ए आर बराबर है पी एन, हमने लिखा है आर टी बराबर है ई एन, ए टी बराबर है पी एन, ठीक है। तो इससे हम क्या लगा सकते हैं कि एस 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 मतलब तीनों साइडें बराबर हो रही हैं, यस हो रही हैं, ठीक है। सेकंड बोल रहे हैं कि एंगल टी एंगल एन बराबर है, तो हमें एस ए एस लगाना है, साइड एंगल साइड, मतलब दो साइडें और एक एंगल, तो एंगल हमें दे रखा है, तो दो साइडें देखो हमने लिख दिया R T E N P N eight, ये बराबर है और एक एंगल बराबर, तो हमारे हो गया एस ए एस, ठीक है। बोले यदि ये दिया गया है कि ए टी पी एन के, अब हमें देखो साइड गिवन है, साइड दे दिया, एंगल हमें एंगल बताने हैं दो, तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं हम R A T E P N, मतलब हम एंगल ए की बात कर रहे हैं, एंगल पी की बात कर रहे हैं, एंगल टी की बात कर रहे हैं, एंगल एन की बात कर रहे हैं गिवन फिगर में, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं एंगल साइड एंगल, ठीक है। मतलब इसी ट्रायंगल में हमें बात करनी थी, पहले साइड साइड लगाना था, फिर एंगल साइड एंगल, फिर एंगल साइड एंगल, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन लिखा यदि आपको ए एम पी और ए एम क्यू दर्शाना है, ठीक है, तो आप क्या क्या फॉलो करोगे, किन चरणों को फॉलो करोगे। तो लिखा you have to show that the A M P और A M Q is the following. देखो हमें ये गिवन है फिगर, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ देखते हैं, यहाँ पे अगर दो लाइनें हैं तो ये दो लाइनें, तो इसका मतलब क्या है, ये साइड इस साइड के बराबर हमें गिवन दे रखी है ऑलरेडी, और अगर दो एंगल का निशान है तो एंगल भी हमें गिवन है, ठीक है। तो देखो अगर हमें कॉन्ग्रेंट करना है तो स्टेप है और रीजन ये लिखना है। हमें बोला पी एम क्यू एम के बराबर, मतलब पी एम क्यू एम के बराबर, तो ये हमने कहीं से लिया नहीं है, ये हमें ऑलरेडी दिया हुआ है क्वेश्चन। तो रीजन क्या लिखना है, दिया हुआ है या गिवन है। उसके बाद हमें बोल रहा है एंगल एम एंगल क्यू के, मतलब P M Q, P M Q, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के क्या है, ऑलरेडी गिवन है फिगर में। अगर आप N C E R T book खोल के देखोगे तो ऐसी फिगर आपको गिवन है वहाँ पे, ठीक है। तो इसका भी रीजन क्या आ जाएगा, गिवन। अब देखो यहाँ से ए एम एम दोनों में आ रहा है ना, तो इसका रीज़न क्या आ जाएगा, कॉमन है, उभयनिष्ठ है। क्या है हमारे पास, कॉमन है। अब प्रॉपर्टी कौन सी लगी, हमने देखो दो साइड ली है, एक एंगल लिया है, तो साइड एंगल साइड, ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी लगी है। तो ये क्वेश्चन आपको मोस्टली एग्जाम में देखने को मिल जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर फोर बोल रहे हैं कि ट्रायंगल है ए बी सी में, उसमें एंगल ए तीस है, बी चालीस है, सी एक सौ दस है, और एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, क्या है पी, उसमें पी तीस है, क्यू चालीस है और आर चालीस है। देखिए एक विद्यार्थी कहता है कि एंगल एंगल एंगल, मतलब इसकी प्रॉपर्टी लगा सकते हैं, तो बच्चा इसकी प्रॉपर्टी हमारे पास नहीं होती है। प्रॉपर्टी हमारे पास कितनी होती है, सिर्फ चार हमें गिवन है अभी, side side side, side angle side, angle side angle और राइट हैंड साइड, ठीक है, मतलब आर एच एस। तो ये हमारे पास प्रॉपर्टी नहीं हो सकती। लिखा a student से डेट ए बी सी कॉन्ग्रेंट है पी क्यू आर और प्रॉपर्टी कौन सी लगा रहा है, एंगल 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 की। तो no, because of two triangle with the equal corresponding angle need not to be congruent. आपको ये लिखनी पड़ेगी बच्चा wording, in a such a corresponding one of them can be in large copy on the other. मतलब क्या बोल रहे हैं, ये कथन सत्य नहीं है क्योंकि एक त्रिभुज के सभी कोण यदि दूसरे त्रिभुज के संगत कोणों के बराबर हों तो भी वे एक दूसरे के आकार से छोटा या बड़े हो सकते हैं, ठीक है। मतलब ट्रायंगल किसी भी तरह की हो सकती है, या ट्रायंगल ऐसी हो सकती है, या फिर ट्रायंगल ऐसे करके भी हो सकती है, ठीक है। तो वो एक दूसरे को कवर अप नहीं करेंगे, तो इसलिए ये हमारे पास प्रॉपर्टी नहीं लगती है। हमारे पास फिर चार प्रॉपर्टी जो मैंने आपको बता दी। अगला क्वेश्चन है फिफ्थ, लिखा आकृति में दो त्रिभुज हैं, एक ए आर टी एक ओ डब्ल्यू एन, ठीक है, सर्वांगसम है जिनके संगत भाग को अंकित किया गया है, और हम लिख सकते हैं कि आर ए टी, अब आर ए टी किसके बराबर है वो देखते हैं, ठीक है। मतलब if the figure two triangle one congruent the corresponding part of the mark, तो हम कैसे लिख सकते हैं आर ए टी को, देखो यहाँ पे हमें गिवन है आर ए टी, अब आर पे एक एंगल है, इस एंगल, इस ट्रायंगल में एक एंगल कहाँ पे, डब्ल्यू पे, तो मैंने पहले डब्ल्यू लिख दिया। फिर ए है, ए पे हमारे पास दो ट्रायंगल है, इसको कैसे लिखेंगे, ओ पे, फिर मैंने ओ लिख दिया। फिर टी है, टी पे मेरे पास दो ट्रायंगल है, तीन है, तो इस पे मैंने तीन को लिख दिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारे, मतलब इसके अकॉर्डिंग चलना है, तो हम इसको लिखेंगे साइड एंगल साइड, क्या लिखेंगे, साइड एंगल साइड, ठीक है, इतना क्लियर है। तो इसको आर ए टी को हम क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू ओ एन। अब देखो कथन को पूरा करें, आप देखो हमारे पास complete the Congress Congress statement, हमें एक फिगर दे रखी है बी ए टी और बी ए सी, ठीक है, और हमें बताना है कि कॉन्ग्रेंट है या नहीं, कैसे। तो बच्चा जब भी हम किसी चीज़ को कॉन्ग्रेंट करते हैं ना, तो पहले जिस चीज़ को करना है उस ट्रायंगल को ले लेते हैं, ठीक है। तो हमने क्या करा, ट्रायंगल लिया B C A, B C A और लिखा बी टी ए, ट्रायंगल ले ली। अब उसमें देखते हैं क्या बराबर है। देखो इस पर भी दो लाइन है, इस पर भी दो लाइन है, कहने का मतलब क्या है कि B C B A T के बराबर, और यहाँ लिखना है गिवन है, क्या है ये, गिवन है। उसका लिखा बी ए बराबर है, अब देखो B A B A common आ रहा है तो ये बराबर है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे भी एक लाइन है, तो हमने लिखा सी ए सी टी के क्या है, बराबर है, ठीक है। तो हमने क्या लिख दिया, बी सी ए कॉन्ग्रेंट हो गया बी टी ए, और हमने तीनों साइडें लिए इसलिए साइड साइड साइड, ठीक है।
अब नेक्स्ट फिगर वही बोल रहे हैं, लिखा क्यू आर एस, क्यू नीचे देख लेते हैं, लिखा क्यू आर एस एक ट्रायंगल है और पी क्यू टी एक ट्रायंगल है। अब इसको बताना है कि कॉन्ग्रेंट है या नहीं। तो देखो यहाँ पे हमने पहले ट्रायंगल ली है, Q R S triangle, sorry Q R S triangle ली है, उसके बाद टी क्यू पी ट्रायंगल ली है, ठीक है। अब इसमें देखें तो हमने देखेंगे कि हमें कौन कौन सा ट्रायंगल है, क्यू आर, क्यू आर जो ट्रायंगल है वो किसके बराबर है, टी पी के, मतलब एक लाइन यहाँ एक लाइन यहाँ, तो ये लाइन इस लाइन के बराबर होगी। आर एस, आर एस बराबर, सॉरी आर एस हमारे पास जो बराबर है वो किसके बराबर है हमारे पास, पी क्यू के, तो पी क्यू हमारे पास ये है और क्यू एस, क्यू है हमारे तो टी, ये टी क्यू के बराबर, ठीक है। मतलब जो चीज़ गिवन है हमें वो लिखनी है दोनों ट्रायंगल में। तो इसको भी हम क्या लिखेंगे, तो therefore Q R S congruent हो गया ट्रायंगल टी पी क्यू के। इसका भी रीजन क्या आएगा हमारे पास, एस एस एस। देखो दोबारा से, जहाँ पे हमारे पास एक लाइन होती है वो उस लाइन के बराबर होती है। अगर हम इसको बात करें कि ये लाइन, ये दो लाइनें हैं यहाँ पर, ठीक है, तो हमने बात कर रहे थे पी क्यू की, तो पी क्यू किसके बराबर था, आर एस की, किसके बराबर था, आर एस की, ठीक है। और इसमें हम तीन लाइन लगे तो हमारी ये वाली लाइन इस लाइन के बराबर है, ये लाइन इस लाइन, तो इसके अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं कि वो कॉन्ग्रेंट है, ठीक है। अब लिखा आकृति में एक सर्वांगसम भागों को एक अतिरिक्त युग्म बताइए जिसमें ए बी सी और पी क्यू और सर्वांगसम हो। तो मतलब किसका प्रयोग करा आपने, तो अगर हम बात कर लेते हैं, हम ट्रायंगल बना लेते हैं ए बी सी और पी क्यू आर, हमने दो ट्रायंगल बना ली ए बी सी और पी क्यू आर, ठीक है। तो अगर हमसे बात करें तो एंगल पी एंगल क्यू के बराबर होगा क्योंकि 90 है, एंगल आर एंगल इसके बराबर होगा, ठीक है। देखते हैं क्या लिखा हमने, और बी सी पी क्यू के बराबर होगा, तो मतलब पूछ रहे थे कि किस तरीके से बराबर होगा, ठीक है। लिखा A B C P Q R congruent triangle है व्हेन एडिशनल पार्ट पेयर, हम एडिशनल पेयर क्या ले रहे हैं बी और क्यू आर, क्योंकि ये दोनों तो हमें नाइनटी नाइन्टी गिवन थे, ठीक है। तो हम इसको क्या लिखते हैं, side angle, sorry angle side angle, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा कीजिए कि दोनों क्यों बराबर हैं। देखो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। ए बी सी और एफ ई डी कॉन्ग्रेंट है लेकिन क्यों है, तो यहाँ देखो हमने ट्रायंगल ले लिया पहले ए बी सी, कौन सा ट्रायंगल लिया ए बी सी, ये ट्रायंगल ली है। उसके बाद लिखा एफ ई डी, ये ट्रायंगल ली दोनों में। हमने देखा एंगल बी और एंगल ई 90 डिग्री आ रहे हैं, यस आ रहे हैं, ठीक है। देन उसके बाद हमने देखा एफ पे एंगल बन रहा है, ठीक है, और उसके बाद एंगल ए पे ही बना, तो हमने एंगल ई और एफ भी ले लिया। उसके बाद हमने देखा बी सी पे डबल लाइन है और डी ई पे, तो ये दोनों लाइनें कैसी हैं, बराबर है, ये भी हमें क्या है गिवन है। इनका रीज़न भी लिखना है कि गिवन है क्या है। तो हम लिख सकते हैं कि ए बी सी कॉन्ग्रेंट हो गया ट्रायंगल एफ ई डी में, तो इसको हम लिख सकते हैं राइट हैंड साइड, ठीक है। तो यहाँ पे इसको एंगल साइड एंगल भी लिख, एंगल लिख दो क्योंकि हमने दो एंगल लिए हैं, एंगल साइड एंगल, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। इसके से दो ही एक्सरसाइज थी, 7.1 और 7.2। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर आपको कोई क्वेरी है या कोई चीज़ समझ नहीं आया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।